हेलो डियर स्टुडेंज आज किस लेक्षर में हम मैट्स 2 का चैप्टर नमबर वन जो अल्रेडी हम स्टार्ट कर चुके थे उसके आगे के समसम सॉल करने वाले हैं तो यह स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर अभी तक आपने चैनल क सब्सक्राइब नहीं किया आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल अकल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस वीडियो के नोटिफिकेशन मिलतर है तो आपके नौलिज के लिए बता दो डियर स्टुडेंस वन से लेकर नाइन वन पॉइंट कर चुके थे तो अगर वह वीडियोस आपने नहीं देखे तो पहले वह वीडियोस भी जरूर देखिएगा यहां पर 10th question से हमको start करना है 10th question में क्या बोला है पहले हमको question ध्यान से read करना है क्या information हमको available करके दी गई है क्या हमें find out करना है तो यह जो word problems होते हैं इसमें आप through 3 car sell हुई Rs. 240,000 का amount वाली एक car फिर दूसरी car आप यह जो amount 3 amount दी तो मतलब यह 3 car जो बेची गई है उनका amount है तो यह first car का मान लीजे 2,400,000 second car है 2,22,000 में sell हुई एं third car जो है 2,25,000 में sell हुई respectively यह पहला आमाउंट तो आगे आपको देखों इंट्रेस्ट यहां पर दिखाई दिखाई दे रहा है 17.5% का परस्ट तो मतलब यह फॉर्स्ट अमाउंट से रिलेट करता है 17.5% का कमिशन जो है फॉर्स कार पर एजन को दिया जाएगा ऐसे 17.5% परस्ट तो परस्ट कार 12.5% परस्ट और बाद में हमें बोला है कि इफ दे एजन ऑवराल एजन ओवर आल रिसीवड फॉर्स परस्ट कमिशन यहां पर ओवर आल मतलब टोटल कमिशन फॉर्स तो तीनों कार पर मिलाकर 14 परसंट रिसीव हो रहा है करके ऐसे बोल रह सब्सक्राइब करने के बाद में मैटिप्लाइब 14 परसंट जब आप निकलोगे तो टोटल कमिशन आपको मिलेगा और यहां पर बोलागी फाइंड रेट आफ कमिशन पेड नहीं दिया हुआ है हमें वही फाइंड आट करने बोला है तो अब हम कैसे फाइंड आट कर सकते तो यहां पर सीधे सीधे हमारे पास clear cut यहां पर clue है कि आप टोटल जो है overall जो कमिशन दिया गया है वह find out कर लो पहले और फीड है जो दो कार पे percentage दिया है यह जो percent कमिशन कितना percent का है वो दिया है वो निकाल लो और थर्ड कार का आप X मान कर assume करकर कर लो तो आराम से यह समह हम solve कर सकते हैं तो let's start with this सबसे पहले हम क्या करेंगे overall commission जो है वो निकाल लेंगे 14% का जो overall commission है उसको calculate कर लेंगे तो यहां question number 10 है जिसका solution हम find out कर रहे है exercise 1.1 है यह आपके knowledge के लिए फिर से लिख देती हूँ exercise 1.1 तो सबसे पहले हम लिखेंगे overall commission यहां पर फर्स कार सेकेंड कार प्राइस लिख लेते हैं cost of first car नहीं selling price of first car sold selling price of first car is equals to rupees 2,40,000 then second car is equals to rupees 2,22,000 and third car का जो price है selling price वो है rupees 2,25,000 पर इसके बाद overall commission हम लिख लेते हैं जो यह सारे given parts हम लिख रहे है overall commission overall commission received by agent as equals to 14% तो overall total commission उसको तीनों कार पर कितना मिल रहा है यह भी given में है फिर first car पर separately हम जब individually बात कर रहे है तो commission on first car rate of commission जो दिया है first car का commission on first car on the सब given parts को पहले लिख लेते हैं first car is equals to 17.5% का मेरे मर्जी से मैं कुछ भी नहीं लिख रही हूं जो info दिया है information जो available है वो ही हम note down कर रहे हैं then commission on the second car is equals to 12.5% and हम जो पूछा गया rate of commission on the third car rate of commission top commission received या paid यहां पर paid word यूज हुआ है received भी लिख सकते हैं या हम paid भी लिख सकते हैं paid on third car on third car is equals to question mark यह ही हमें find out करना है तो यह सारी चीज़े जो है हमें जो यहां तक हमें given parts है given दिया हुआ है सब knowledge के लिए आपके just given चीज़े हैं अब इससे हम आसानी से निकाल सकते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगी overall commission को निकाल लेते हैं कि भी overall commission जो है वो कितना है तो overall मतलब total commission total I hope आसान लग रहा होगा आपको समझ में आ रहा होगा कि ऐसे क्यों करें total commission is equal to total commission किस पर होगा तो यह total जो तीनों भी कार का sum up हमको करना है इन पर total commission हम find out करने वाले हैं तो 14% of 14% of bracket में लिख लेंगे first car 2 lakh 40,000 plus second car 2 lakh 22,000 and third car 2 lakh 25,000 तो आएगा 14% of इन सबको sum up करेंगे तो total जो है वो 6,87,000 क्योंकि 25 plus 22 करेंगे तो कितना होगा 47 47 plus 40 किया तो 87 तो 87 तो 87 और यहाँ पर 1000 and 2,22 तो sum up किया तो 6,87,000 अभी 6,87,000 multiply by 14 upon 100 percent के बदले अभी हम 100 ले लेंगे 14 upon 100 तो is equals to this two zeros cancel with this two zeros cancel कर दिया हमने अभी 0 and यहाँ पर 6,870 को multiply by 14 करेंगे तो जो amount आएगा वो आएगा Rs. 96,180 यह total जो commission है वो receive करने वाला है बंदा agent अभी यहाँ पर यह हमारा first हमने amount निकाला अभी हम commission on first car निकाल लेंगे फिर commission on second car निकाल लेंगे और फिर स्वर्स्ट कार इस इक्वालस तू तू लेक पॉर्टी थाउजड़न मल्टिप्लाइबाइब 17.5% तो 240,000 मल्टिप्लाइबाइ 17.5 अब आप ये decimal हटा सकते हो इस decimal को उटाने के लिए हमें क्या करना होता है नीचे 0 दे दो क्योंकि एक digit के बाद decimal है यहाँ पे 0 दे दिया तो यहाँ से 30 0 and 30330 cancel होगे चीक है ना cancel होने के बाद में अब आपको निकालना है क्या करना है 240 को जब आप मल्टिप्लाइ करोगे 175 से 240 को मल्टिप्लाइब करेंगे 175 से 42,000 जो है commission amount आ जाएगा first car पे जो commission है 42,000 आ गया multiply करके देखना multiplications मैं आपको नहीं करके दिखा रही हूँ आप लोग खुद करिए multiplications now यहाँ तक आपको screenshot चाहिए screenshot ले लीजिए क्योंकि आगे हम next page पे जा रहे है next यहाँ पर अब हमें लेना है second car पर कितना commission है वो निकालेंगे हम find out करेंगे commission on second car is equals to 22,000 multiply by 12.5% तो आएगा यहाँ पर 22,000 multiply by 12.5% अपॉन हंडर्ड परसंड की जिए पर हंडर्ड ले रहे यहाँ से decimal आपको remove करना है one digit के बाद decimal है तो एक zero निचे दे देना है calculation के लिए easy हो जाता है 3,3,3,0 से हमने cut कर दिये अब आपको क्या करना है multiply करना है triple two को आप multiply करोगे 125 से तो आपको receive होगा 27,700 यहाँ पर 50 आ जाएगा तो हम लिखेंगे 27,750 रुपीज second car पर commission third car का rate of commission ही हमको पता नहीं है कि कितना rate of commission है तो हम उसको consider कर लेते हैं वो ही तो हमें निकालना है तो हम यहाँ पर consider करेंगे कि let the commission on third car be x percent माल लेते हैं तो commission at the rate of x percent is equals to on third car on third car ऐसे भी लिख लेते हैं is equals to 2,25,000 multiply by x percent तो इसका मतलब हुआ 2,25,000 multiply by x upon hundred तो जो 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 जीरो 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 कैंसल कर दो आ गया आपका 2,250x रुपीज आ गया अभी हमारे पास देखिए सबसे पहले हमने टोटल कमिशन निकाला टोटल तीनो भी कार का मिलाकर कमिशन है हमारे पास में तो ये तीनो भी कार का कमिशन इक्वल्स टू आप तीनो कार का कमिशन को प्लस करोगे तो एक्स की वैल्यू आराम से आजाएगी तो इसको हमेना एक्विशन वन करकर मतलब 1,2,3 ऐसे हम नंबर्स दे सकते हैं अब देंगे हम नंबर पहले से मैंने नहीं दिया नंबर बाद में देखके आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से कंटेंट आपको यूज करने है तो उसके accordingly आप इनको नंबर्स हो जैसे first part ये है second part यहाँ पर रुपीज 42,000 वाला ये हुआ second then third जो है commission on second car तो ये हो गया आपका third info जो आप यूज करने वाले हो and fourth यहाँ पर है आपका 2250 वाला तो ये हो गया commission अब हम क्या करेंगे from one, two, three and four हम बुलेंगे तो from one, two, three and four तो सबसे पहले one मतलब ये one is equals to one is equals to पहला जो पार्ट है वो है 96,180 हम अमाउंट लिख लेंगे डारेक्ली कि 96,180 is equals to second जो है वो आया 42,000 तो 42,000 plus 27,750 plus 2250 एक्स इस तरीके से हम ले लेंगे इसके बाद therefore 96,180 is equals to अभी ये सब सम अप करना है तो यहाँ पे units के place पे तो zeros है तो zero है तीनों भी जी के तो zero लिख लिख लिए प्लस करने का तरीका भी zero plus five five plus five ten का zero carry over one one plus seven eight eight plus two ten ten का zero लिखेंगे फिर से अगें जो है वो value यहाँ पर zero आने वाली है अरे यहाँ यहाँ पर x variable है sorry x variable है हम इसको sum up नहीं कर सकते ही इसको sum up नहीं कर सकते है क्योंकि यहाँ पर variable x है हमें यह भूलना नहीं यह गलती नहीं करनी है यहाँ पर यह x variable होने के वज़े से हम इसको इसको साथ sum up नहीं कर सकते खाल यह दो value को हमें sum up करना है तो यहाँ पर आया 0, 5 जो आएगा value यहाँ पर unit के tens के place पर 5 वो लेना पड़ेगा हमको बोलते बोलते यह variable को मैं भी भूल गए x variable यहाँ पर है वो ध्यान देना है क्योंकि यह variable x है same नहीं है यहाँ पर like terms होते हैं उन्हीं को हम sum up कर सकते हैं तो यहाँ पर हम लिख देंगे plus 2 2, 5, 0, x और यह आजएगा 0, 5, 7 2, 2, 7, 9 and 4, 2, 6 तो 69,750 इसको अभी हम यह cross में ले आना है तो यह minus हो जाएगा तो यहाँ पर 96,180 minus 180 मैसे अब हम minus करेंगे minus 69,750 is equals to 2,250 x हुआ therefore minus करने पर जो value हमें रिसी होगी वो 26,430 minus करके देखो तो 0 3 then 11 minus 7 किया तो 4 then यहाँ पर होगया 15 minus 6 किया तो sorry 15 minus 9 किया तो 6 and 8 minus 6 किया तो 2 26,430 is equals to 2250 x अभी क्या करेंगे left hand side is equals to right hand side है हमें पता तो यह 2250 हम left side में लिख लेते हैं क्योंकि variable जो होता है usually हम उसको left side में लिखते हैं तो 26,430 therefore x is equals to अब यह हाँ पर इनके बीच में क्या relation अब यह हाँ पर इनके बीच में क्या relation मॉल्टिप्लिकेशन का है तो cross में लेके जाएंगे तो division हो गया तो 26,430 upon हमें लेना है 2250 अब इसको आप डिवाइड करके देखो वो इस तरीके से आएगी 11.7 4 666 इस तरीके से आपकी value जो है वो जाने वाली है तो आपको क्या कर लेना है इसको rounded कर देना है और मतलब आपकी जो x की approximate value जो आएगी x is equals to approximate के लिए जैसे curve जैसा हम use करते है curve जैसे हम symbol को use करते है approximately जो value आने वाली हो 11.75% आएगा तो this is the 11.75 हो गया और यह percentage है x मतलब x percent हमने consider किया था कि x percent है तो the commission paid the rate of commission the rate of final answer होगा मारा the rate of commission paid on third car third car is 11.75% approximate I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है इसका आपको चाहिए अभी आप screenshot ले लीजिए और practice करना जो रही है math को आप wobbly नहीं कर सकते math को solve करते रहना जो रही है अभी next हम पर जाएंगे question number 11 तो आज के इस वीडियो में हम यह जो है complete कर देंगे जो exercise 1.1 है next अभी और इसमें 11 तो सम्में क्या बोल रहे है स्वतंत्र distributors की बात हो रही है कि स्वतंत्र distributor अलाव करता है 15% का discount on the list price list price पे 15% का discount to list price पे जो discount होता उसको trade discount बोलते हैं that discount is called as trade discount यह trade discount हुआ further 5% discount is given for cash payment cash payment के लिए 5% discount का बात हो रहा है तो यहां पर यह 5% discount है cash discount हुआ यह जो discount है वो cash discount है तो जो cash discount है वो invoice price पर होता है जो selling price होता है उस पर invoice price पर होता है find the list price of the washing machine यहां पर washing machine की list price नहीं दिये if it was sold for net amount of यहां पर net amount दिया है net amount दिया है 38,356.25 net amount दिया हुआ है मतलब after trade discount and after cash discount वाली value कितने में वो sale हुआ वो amount दिया है और आपको पूछा गया list price तो इसको list price कैसे निकालेंगे तो काफी आसान है difficult नहीं है आपको क्या करना है consider कर लेना कि let the list price be rupees x और उसके बाद में 15% discount उसके minus करो और फिर invoice price find out करो invoice price के लिए हम क्या करेंगे list price minus trade discount करना होगा तो step by step करेंगे तो आपको concept वैसे भी समझ में आई जाएगा कोई problem होने वाली नहीं है तो let's start with this हम क्या consider करेंगे यहाँ पर list price जो है वो x है तो suppose suppose list price को हम suppose कर रहे है consider करके लेने कि यह x रुपीज है suppose the list price the list price of the washing machine of the washing machine बी रुपीज एक्स फाइन अभी हमें दिया हुआ है यहाँ पर 15% का discount वो trade discount है तो 15% trade discount on list price 15% trade discount on list price यह हमें दिया है तो यह हम निकाल लेंगे एक्स पर value निकाल लेंगे इसकी क्योंकि यहाँ पर हमें नेट प्राइस दिया है तो नेट प्राइस नेट सेलिंग प्राइस तो जब हम x में से मतलब list price में से जब हम trade discount and cash discount दोनों minus करेंगे तो हम उसको equal रखकर और value find out कर सकते हैं तो यहाँ पर 15% trade discount on list price is equal to x multiply by 15% तो आ जाएगा 15 x upon 100 यह percentage के जगे पर हम 100 ले रहें तो 15 x upon 100 जो है रुपीज यह list price यहाँ पर trade discount वा इतने रुपीज का trade discount वा अभी invoice price निकालेंगे तो invoice price के लिए क्या करेंगे invoice price invoice price is equal to यह किसके equal होता है तो यह list price minus list price minus trade discount के equal होता है list price minus trade discount invoice price मतलब list price minus तो यहाँ पर list price तो हमने x consider किया था तो x minus 15 x upon 100 यहाँ पर x के नीचे कुछ नहीं है मतलब 1 है तो यहाँ पर हमको LCM लेना होगा LCM लेने के लिए हमको क्या करना होगा यहाँ पर इसको multiply by 100 करना होगा तो x को भी multiply by 100 करना होगा क्योंकि जब तक denominator equalize नहीं होते आप उनका subtraction और addition नहीं कर सकते हो तो यहाँ पर 100 x minus 15 x LCM लेने upon 100 तो जो value आई हो 85 x upon 100 आई तो जो invoice price है वो 85 x upon 100 invoice price हुआ I hope यहाँ तक आपको concept clear हो गया अब क्या करना है invoice price पर cash discount calculate किया जाएगा जो selling price है न invoice price मतला selling price तो 5% 5% cash discount on invoice price invoice price invoice price मतला selling price is equal to 5% of invoice price क्या है this is the invoice price 85 x upon 85 x upon 100 that will be equals to 85 x upon 100 multiply by हम यहाँ पर 5 upon 100 लेंगे 5 upon 100 फाइन अब इसको हम reduced form कर देंगे तो 5 upon 5 5 to 10 तो यहाँ पर आ गया 20 उसके बाद फिर से 5 से divide करेंगे तो 5 upon 5 और इसको 85 को divide करेंगे तो 5 upon 5 और 3 left हुआ तो 35 हो गया तो 5 यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लेंगे 4 और यहाँ पर 17 हो गया ठीक है तो यहाँ पर जो value आएगी हो आजएगी 17 X upon आपका 400 है 100 multiply by 4 किया तो 400 हो गया 100 multiply by 4 किया तो 400 हो गया अब अब हमें क्या करना है नेट प्राइज निकालना है और नेट प्राइज हमें दिया हुआ भी है अब नेट प्राइज जो है वह हमें दिया हुआ भी है अमांट यहां पर जो दिया है वह नेट प्राइज नेट अमांट हमें दिया है लेकिन नेट अमांट की हेल्प से एक्स की वैलिउ निकाल सकते ना क्योंकि नेट मॉँंट हम हमें कैसे रिसीव होगा तो अब आप इन्वोईस घिस में मैंस करोगी रिक्षय होगा तो आसानी से आप आमने सामने रख यह को तो गीवन पार्थ है वह हम लिक लेते कि नेड दैन धज्क आमांट फITH व washing machine is rupees 38,356.25 this is given यह दिया हुआ है में अभी हम लिकेंगे नेट सेलिंग प्राइज यह नेट तो नेट सेलिंग प्राइज यह फॉर्मला होगे is equals to invoice price minus cash discount invoice price minus cash discount तो देफोर नेट सेलिंग प्राइज तो यह हम लिकेंगे कि 38,356.25 is equals to invoice price जो है वो है 85X upon 100 तो हम लिकेंगे यहाँ पर 85X upon 100 minus यहाँ पर cash discount जो हमें दिया है वो 17X upon यहाँ पर है हमारे पास this is the cash discount to 17X upon बहुत सारे number of ways ऐसे भी solve करने के जैसे आपको आसाल लगे अगर आपने कोई अलग वे सिखा है तो आप वो ट्राइब करके भी देख सकते हैं अमांट आपका सेम आना चाहिए अमांट जो है वो सेम आना जो रही है नाओ देफो अभी हम को क्या करना है यहाँ अगर आपको इसको भी multiply by 4 करना पड़ेगा तो इसमें भी multiply by 4 करना पड़ेगा तभी आप क्योंकि यहाँ पर हंडेड फोर्जा 400 होता है इसलिए multiply by 4 करेंगे तभी तो 400 इधर बनेगा तभी आप divide और तभी आप minus and add कर सकते हैं यहाँ पर हम माइनस करना से लिए हम 400 ले लिए उपर भी multiply by 4 कर रहें तो 85 x multiply by 4 माइनस 17 x therefore 38,356.25 multiply by आप इस 400 को cross में लिए आ सकते हो 400 as equals to यह multiply करेंगे तो 85 x multiply by 4 करेंगे तो 340 x minus 17 x हो जाएगा multiply करो यह छोड़े छोड़े multiplication नहीं बता रही हूँ काफी समय चला जाता है तो यह तो minor चीज़ें आप लोग कर सकते हो अभी यह decimal अगर आपको remove करना है तो आपको नीचे 100 लेना होगा क्योंकि one and two दो डिजिट के बाद decimal है तो आप इस तरह के से इसको ले सकते हो 38,356 मैं आपको डिरेक्ट भी बता सकती थी यहां से दो जिरो उड़ा दो तो यह decimal remove हो जाता है पर आपको concept clear करने के लिए कि भी decimal उड़ा रहे तो नीचे 100 लेलो क्योंकि दो प्लेस के बाद में decimal है इसको आपको remove करना है तो अब यह आपके 00s cancel हो जाएंगे यहां से यह 4 हो गया क्योंकि 100 forza 400 होता है is equals to 340x minus 17x अब आप minus कर सकते हो जब same variable होता है तो हम minus plus कर सकते हैं तो यहां पर minus किया तो 323x आएगा ठीक है इसके बाद अब आप इस 323 को जब cross में लेकर जाओ यहां पर multiplication का relation है cross में लेकर जाओ तो यहां पर आपको multiply कर लेना है यह जो amount दिया गया है आपको इसे आप multiply करके ले लोगे यह दिया है 38,35,625 तो 38,35,625 को आप multiply करोगे 4 से multiply करोगे 4 से तो आपको जो amount receive होगा वो होगा वान करोड करके दिखना 53,42,500 और इसको divide करना है हमें 323 से is equals to x फिर therefore अब x को हम left में लिख लेते है variable को हम usually left में लिखते है और इसको आप divide करोगे तो आप divide करके देखना आपको जो amount receive होने वाला है वो होने वाला है 47,500 amount आएगा divide करने के बाद division मैं नहीं बता रही हूँ divide करके देखे इतने तो smart है अभी maths लिया है यह सारे जो division है पहले आप लोग कर चुके हो तो 47,500 आपको x की value आ जाएगी तो मतलब इसका जो list price है तो answer हमसे यहाँ पर list price पूछा है तो the list price of the washing machine the list price of the washing machine is Rs. 47,500 मैं इस इतने बड़े बड़े amount कैसे करें जब इतने करोड़ों पैसे आएंगे तो वो भी तो गिनोगे न वो भी उसका भी इस आप किताब रखोगे तो calculation भी सीखो अब यहाँ पर इसका screenshot ले लिजे ताकि आप solve कर सके I hope आपके लिए easy जो है वे में दे पा रही हूं अभी amounts का तो कुछ नहीं कर सकते हैं हमें करना ही पड़ेगा चोड़े चोड़े यहां मतलब multiply करने के बाद ही आप division comfortably कर सकते हैं क्योंकि यहां पर कुछ ऐसा वे आउटी नहीं हो बनेगा आपका कि 323 को आप divide कर सको 4 से या 323 से इसको तो आप अपने साब से देखिए कैसे कर सकते हो यहां पर इसका भी screenshot ले लिजिए अभी हम next sum पर move करते हैं question number 12 काफी चोटा सा sum है ज्यादा उसमें समय जाने वाला नहीं है आप लोगों का तो 12th sum easy भी है एकदम छोटा सा sum है calculation भी काफी easy लगने वाले हैं ना यहां पर बोला है कि a book seller जो book बेचने वाला है a book seller received Rs. 1530 as 15% commission on list price जो list price है उसको 15% का commission मिला तो a book seller receive Rs. 1530 as 15% commission as a 15% commission उसको कितना amount receive वा तो Rs. 1530 का उसको amount receive वा book seller को ठीक है find the list price तो उसकी list price क्या है काफी असन है यहां पर मतलब जो invoice price है invoice price है वो दिया हुआ है हमें क्या दिया हुआ है हमें देखके हम यह करेंगे कि यहां पर amount क्या दिया है तो यहां पर यह जो amount है उसको कितने में receive हुआ कितना उसको receive हुआ commission वो दिया हुआ है commission received कितना हुआ 1530 का commission receive rate of commission हमको दिये 15% तो list price हम आप आसानी से निकाल सकते क्योंकि list price पर commission दिया जाता है न तो हमको list price consider करना है हम इसको suppose करेंगे let the list price of the books are x rupees x rupees करकर हम करेंगे इसको तो यहां पर suppose the list price of the books हमको list price लिख लेना है list price of the books b rupees x इसको मले एक समाल लिया commission at 15% on list price price is equal to rupees 1530 यह दिया हुआ है इसके help से commission दिया है list price हमको पता नहीं है हम आसानी से इसे निकाल सकते हैं क्योंकि हमने कंसिडर किया कि list price एक से तो कमिशिन on rupees x पर कितना commission दो इसको और इसको जब हम compare करेंगे तो हम value आसानी से निकाल सकते तो हम यहाँ पर लिखेंगे यह यहाँ पर इसको one दे देते हैं first info यह second info इन दोनों info को हम use कर रहे है first information second information तो from one and two from one and two दोनों भी commission है ना यहाँ पर 15 x आप पहले ही वैरीबल का पाट यह साइड में लिख लो 15 x upon 100 is equal to 1530 ले लेंगे हम therefore x is equal to 1530 इसको हम multiply कर लेंगे इस 100 को हम cross में लेके जाएंगे तो multiply हो जागा तो multiply by 100 upon इस 15 को यहाँ पर 15 x के बीच में डिलेशन मुटिप्लाइथा तो इसको cross में लेके जा रहे तो यह हो जाएगा division denominator में आ जाएगा अब इसको divide करेंगे तो 15 x 15 यहाँ पर 15 x 15 अब आप डिरेक्ट है न 15 x 2 x 30 नहीं लिख सकती हैं यहाँ पर 0 आएगा क्योंकि आप दोनों भी values लेने वाले हो आप division के रूल के साब से तो 102 x 100 करेंगे तो आ जाएगा 10,200 तो यहाँ पर जो list price है the list price of the books answer final answer the list price of the books is rupees 10,200 seller को मिला यह discount उसने wholesaler से खरीदा होगा ना तो wholesaler ने उसको book seller को discount दिया publisher ने discount दिया ऐसे भी बोल सकते हैं publisher ने उसको क्या दिया discount दिया fine आपको इसके screenshot लेनी है screenshot ले लीजे काफी छोटा सा संता आसान भी है ऐसे sum 2 marks के लिए पूछे जाते है only for 2 marks इस type के fill up के लिए भी पूछ सकते हैं now next sum question number 13 पर क्या बोलते है 13 question में देखते है 13 और दो sum बचेंगे 13 होने के बार लेकिन सब चोटे चोटे 13 थोड़ा सा लेंग दी है बाकी आगे 14 तर 15 सब में एक दम चोटा चोटा है ना थर्टीन सब में बोला और रिटेलर सोल्ड एस सूट एक सूट उसने बेचा रिटेलर ने कितने में बेचा तो for rupees 8832 में बेचा after allowing 8% discount on marked price उसने marked price पे 8% discount मतलब trade discount यह जो marked price है मतलब marked price पे जो discount मिला वो trade discount हुआ this is the trade discount and further 4% on cash discount तो cash discount जो है वो invoice price पर होता है invoice price पे IP पे 4% cash discount if he made 38% profit अगर उसने 38% profit बनाया है ऐसे बोल रहे हैं कि 38% profit अगर उसने कमाया है उसने बेचा कितने में तो 8,832 रुपे में 8,832 उसने कब charge के देने के बार में 8% का उसने discount दे दिया and 4% का cash discount दे दे उसके बाद उसने 8,832 में बेच दिया sold a suit for 8,832 में बेच आमा तो उसकी जो selling price थी 38% वाला profit वाली selling price वो 8,832 है if have and यहां पर आपको बोला cost price निकाल लो and marked price यहां पर marked price की value हमको नहीं दिये and हमें cost price निकाले बोला है तो हम सबसे पहले marked price को इं te ers preference because margin price Monte trade discount versus invoice price अटर ने के देबादगे वह cash discount month करने के बाद में हम उसको compare कर सकते यह जो एमाउंट दिया गए 8,832 से फिर जो भी एमाउंट हमें रिसीव होगा जो भी एमाउंट रिसीव होगा उसके accordingly फिर हम उसको उसका जो percentage है वो वो percentage भी हम आरम से इससे निकाल सकते हैं कि कितना क्या दिया है वो देखना है भी find out करते हैं क्या है solution solve करके दिखते हैं step by step करेंगे automatically some solve होती जाएगा यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे लिए लिद दमाइ पैस लिखेंगे लिद दमाग प्रिस लिद दर माग ज़ी स्था लिए अ the suit B rupees X 8% discount 8% discount on marked price यह कौन सा discount है तो trade discount है trade discount this is trade discount this equals 2 यह कितना आ जाएगा X multiply by 8% तो 8X upon 100 आ बोलोगे कि भी 8X upon 100 आया आप इसको reduce form कर सकते हो 4 के table से divide करोगे तो 4 to the 8 यहां पर 4 to the 8 फिर 2 लेफ्ट वा 4 फाइजा तो 2X upon 25 यह आ गया आपका जो रुपीज है trade discount का amount आ गया इसके बाद invoice price निकालने के लिए हमको marked price minus trade discount करना होगा तो invoice price invoice price is equals to marked price marked को हम list भी बोलते हैं minus trade discount fine इसके बाद marked price जो है वो X है minus यहां पर यह 2X upon 25 लेंगे हम इसका मतलब होता है यहां पर 25 अबोव भी आपको 25 से multiply करना है तो 25 X minus 2 X तो it will come as 23 X upon 25 तो यहां पर invoice price जो आया वो आ गया 23 X upon 25 हमने ले लिया ठीक है इसके बाद में अभी और अगर आपको यह reduce नहीं करना है आप अगर reduce नहीं करना चाहते हो तो आप इसको directly भी इसे ले सकते हो directly लेने के लिए हमें क्या करना होता है एक और इसका amount का में बता तो भी अगर आपने इधर directly लिया होता इसको यह reduce form नहीं किया होता तो फिर हम कैसे करते है इस calculation को तो reduce form नहीं करते तो हम इसको आप extra ऐसे ले लो कि भी यह extra जो भी amount से आपको लेना है फिर ले सकते हैं आप अगर आप यह reduce form नहीं करते हो तो फिर इसको कैसे लोगे अगर आप 100 में ही value रखना चाहते हो आपको zeros में convenience लगता है 100 में ही value रखना चाहते हो तो उसके लिए फिर आपको कैसे करना होता है उस case में आप is equals to आपका जो mark price है वो x हुआ minus x में से आप क्या minus करोगे तो 8x upon 100 अगर हम reduce form नहीं लेते हैं तो 8x upon 100 लेंगे अब यहाँ पर 100 है तो इसमें भी 100x करेंगे minus 8x upon 100 तो यहाँ पर जो value आएगी वो 92x upon 100 इस तरीके से भी हम इसे ले सकते हैं ऐसे भी लिया तो कोई इसमें harm नहीं है कोई problem नहीं है आपको कोई difficulty आने वाले नहीं है तो जिरोस में चाहिए आसानी लगती है तो जिरोस के साथ में ही रहने दो value को तो कभी भी हमें reduce form आगे जाके भी हम देख सकते कि कहां पर easily हम convert कर सकते हैं value को reduce कर सकते हैं अब यह 92X upon 100 आ गया अब क्या करेंगे अब आपको निकालना है अगला value जो है 4% cash discount तो 4% cash discount हम invoice price पर calculate करेंगे हम invoice price पर हमें calculate करना है तो हम लिखेंगे cash discount at the rate of 4% cash discount at 4% on invoice price on invoice price invoice price पर यहां पर invoice price जो हमारा है वाया 92X upon 100 तो 92X upon 100 multiply by 4% तो इसका मतलब हुआ 92X right 92X multiply by 4 upon 100 multiply by 100 तो इस percent का भी तो 100 हमें लेना पड़ेगा ना नीचे तो जो value आईगी वह आईगी 92 multiply by 4 करेंगे तो तो टूजा 8 & 4 936 तो 368 X upon 10000 इस तरीके से यह value आने के बाद में अब यह cash discount है तो cash discount को फिर हमें क्या करना पड़ेगा हमें माइनस करना पड़ेगा invoice price अब यहां पर आपका जो पूरा यहां पर आपको net selling price दिया हुआ है सम में पूरी इंपो दिये है कि नेट selling price हमें दिया हुआ है अब वैल्यू हम आगे की निकाल सकते है क्योंकि यहां पर 8832 हमें दिया है यह net selling price है तो net selling price का formula apply करकर मतलब यहां से आप बोल सकते हो कि यह value आप लेने वाले यूज करने वाले हो this value you will use यहां पर हम बोलेंगे formula कि net selling price is equal to net selling price is 8832 रुपीज 8832 is given यह दिया हुआ है और हमें पता है net selling price कब निकाल पाएंगे हम invoice price में से जब हम minus करते cash discount to net selling तो हम यह formula apply कर सकते हैं कि NP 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 मतलब net selling price is equals to IP मतलब invoice price minus cash discount आपको चाहिए तो यहां पर आप short में इसको IP मतलब आपका क्या है this is IP ठीक है and net selling price मतलब NP NP is equals to IP minus cash discount NP आपका है therefore 8832 फिर is equals to IP जो है आपका 92X upon 100 minus cash discount आए है 368X upon 10,000 अब क्या करेंगे अब हम यहां जो हमें equalize करना पड़ेगा denominator को यहां पर 100 है तो मतलब यहां पर 10,000 है तो 10,000 100 है 100 है 10,000 हो तो यहां पर 100 आपको multiply करना है तो यहां उपर भी 100 से multiply होना चीज़ी सरीके से होनी ची value राइट तो आप तभी आप हैना subtraction कर सकते हो तो यह 9200 X हो गया तो हम लिखेंगे therefore 8,832 is equals to 9200 X क्योंकि हमने इसको multiply कर लिया 100 से क्योंकि denominator में भी हमको 100 से multiply करना पड़ेगा तभी यह 10,000 आप commonly ले सकते हो तो यह हमने तो 9200 X minus 368 X upon 10,000 एक बारी ले लिया commonly हो गया therefore 8,832 is equals to 9200 minus 368 करेंगे तो आपको value जो आएगी वो आएगी 8,832 X upon 10,000 देखेंगे अब कितना आसान हो जाएगा cancel करना अभी आसानी से आप cancel कर सकते हो आपको क्या करना है यह 10,000 को cross में लागे तो multiply हो जाएगा तो 8,832 multiply by 10,000 ठीक है और यहां पर क्या relation X के साथ 8,832 का multiplication का तो इसको जब cross में लागे तो इसको division में लिखेंगे 8,832 is equals to X हो गया अभी यहां से आपका this one's a one's a से एक cancel हो गया दोनों सेम है ऐसे लिए तो जो X की value आपकी X is equals to आगया 10,000 तो जो यहां पर marked price है वो आगया है 10,000 10,000 marked price आगया तो हम therefore, therefore marked price of the suit is Rs. 10,000 अब क्या करेंगे अब आपको यहां पर cost price निकालने बला है तो cost price कैसे निकाल सकते हैं cost price निकालने के लिए हमें क्या करना होगा तो यहां पर हम लिखेंगे if the cost price हम माल लेते हैं यहां पर profit दिया हुआ है आपको since profit is equals to 38% profit is equals to 38% given है this is given तो यहां पर हम माल लेते हैं कि cost price जो है वो 100 है let the cost price be let the cost price be जब दो price निकालने तो मैंने आपको बला था आप 100 का use करके आप find out कर सकते हो तो यहां पर हमने इसको बी रुपीज 100 कर दिया रुपीज 100 cost price be रुपीज 100 तो selling price क्या होगा तो selling price is equals to हम सब जानते है selling price की value क्या होती है selling price कैसे निकालते है cost price plus profit cost price plus profit तो यहां पर आपका cost price 100 माना है profit 38 38 रुपीज बोलेंगे हम क्योंकि 100 पे 38 परसंट मतलब 38 यहां पर 38 आपको चीज़ तो ब्रैकेट में मैं बता जिती हूँ ज़स एक वर्क आउट करके कि 100 पे आप 38 परसंट निकालोगे तो इसका मतलब क्या था 38 अपॉन 100 तो यह 100-100 गोट कैंसल इसलिए रुपीज 38 आ गया तो 138 selling price वा 138 क्या हुआ selling price अब आपके पास क्या क्या info है तो cost price selling price question के मताबिक आपके पास information है कि cost price आपने 100 वाना तो आपका selling price 138 होता है और question में आपको selling price दिया 8832 कितने में sell हुआ मतलब इसमें included profit 38% का profit 8832 में included SP के यहाँ पर ऐसा वाला समय आपने seven standard eight standard में इस तरह के से किया है 8832 आपके पास cost price नहीं है तो आप क्या करोगे इस तरह के से value को लेने वाले हो इसको हम cp करके लिख लेता है कि cp cp is equals to अब आप क्या करोगे cp के लिए 100 multiply by यहाँ पर आप करोगे 100 multiply by 8832 और यह 138 है न एक तरीके से cp मतलब बोल दोगे कि यह 138 है तो इसको 138 को यहां से denominator में ले जाएंगे अगर आप इसको x बोलते तो आप क्या बोलते वह इस आप से है तो यहाँ पर x तो नहीं बोलेंगे क्यों क्यों already mark price लिया है जस्ट आप समझ लेजे कि यहाँ पर 8832 को multiply by 100 करेंगे और divide by 138 करेंगे तो हमको cost price receive हो जाएगा divide by 138 करने पर हमें cost price आसानी से receive हो जाएगा अब आप क्या करोगे 138 को जब आप divide करते हो मतब 8832 को आप divide करते हो 138 से तो आपको 64 मिलेगा तो 64 multiply by 100 क्या तो 6400 जो cost price है वो 6400 होगी यहाँ पर final answer हम लिग देंगे cost price of cost price of a suit is rupees 6400 marked price marked price of the suit is 10,000 जो हमें already पहले ही हम receive का चुके तो यह हमारे question का answer final answer हमारे question के यही दोन है आपको चाहिए इसके screenshot ले लीजिए I hope आपको समझ में आया होगा कैसे करना है efforts टो डालना ही पड़ेगा एक minute में भी नहीं आ सकती है चीजों को solve करके देखना होगा practice करनी होगी इस तरीके के तो किये हमने जब 100 है selling price 138 है और selling price इतना दिया है तो क्या होगा डालना तो आप आराम से कर सकते हों अभी मोग करते है next question number 14 and 15 पर काफी small छोटी-छोटी question है ज्यादा समय नहीं लोंगी फटा-फटा-फटा quickly solve कर दूंगी लेगि main क्या है कि concept भी तो clear होने चेह न एकदम से speed में भगा दूंगी तो फिर concept clear नहीं तो कोई फाइदा भी नहीं है फिर आप लोगों को now an agent charges 10% commission 10% commission charge करता है plus 2% डेल क्रेडर commission if he says goods worth रुपी 37,200 तो 37,200 पर आपको 10% का commission निकालना है और 2% का डेल क्रेडर निकालना है दोनों इसी amount पे निकालना है 10% पहले इस पे निकालो 2% भी इसी amount पे निकालो और total earnings हो गई इसी commission हो गया agent का तो हम यहां पे लिकेंगे फटापट कर लेते है 14 sum तो आज ही exercise भी हमारी complete हो जाएगी 10% commission 10% commission on sale of rupees 37,200 is equals to 37,200 multiply by 10% तो इस percent का मतलब मैं बार बार repeat करती हूं 100 होता है तो upon में 100 नीचे denominator में ले जाओगे क्योंकि यहां पर multiplication के साथ है तो यहां पर upon 100 तो these two zeros got cancelled यह इसके साथ cancel हो गया यह इसके साथ cancel हो गया तो कितना आ गया amount रूपीस 3720 का commission हो चीक है तो यह commission आ गया दूसरा commission है 2% का डेल क्रेडर तो यह special commission जब है ना जवाबदारी होती है agent की अगर time पे पैसा नहीं मिला तो agent को भरना पड़ता है पैसा seller को agent देता है यह पूरी जिम्मेदारी लेता है तो उसके लिए extra commission उसको receive होता है तो on rupees 37200 तो 37200 multiply by 2% इसका मतलब वह 37200 multiply by 2 upon 100 तो यहां से zeros cancel हो गये अभी multiply करेंगे तो 4, 7, 2, 14 का 4 कह रही हो वो 1, 6 and 1, 7 तो 744 रुपीज आ गया तो उसका total earning जो है agent का agents total earning वही तो पूछा है हमें दिख देंगे फटा पर इसके लिए ज़्यादा समय नहीं लोंगी इस sum के लिए मैं भी आपका agents total earnings is equals 2 rupees पहले वाला 3720 प्लस 744 तो total जो amount रुपीज 4, 6, 7, 7, 14 हो गया तो 4 कह रही हो 1, 4 तो 4, 4, 4, 6, 4 this is the answer now next question to move करते है question number 15 last question है exercise 1.1 का last question last but not least जैसे हम speech में बोलते हैं तो यहां पर अभी a wholesaler allows 25% trade discount 25% का trade discount and 5% का cash discount what will be the net price of an article mark debt रुपी 1600 शोला सो रुपे की item है उसके उपर 25% trade discount calculate करो 5% उसका cash discount calculate करो और उन दोनों के total को minus कर दो उसमें से तो आ गया net price चलो फटा फट कर लेते यह भी ज्यादा समय ना लेते हुए यहां पर 25% trade discount trade discount on invoice price on invoice price is equals to 1200 x 25% that will be equals to और सुरी 1,600 1,600 वैल्यू है 1,600 multiply by 25 upon 100 तो इस 2 zeros got cancelled 16 multiply by 25 करेंगे तो 400 हैगा तो रुपीज 400 का trade discount अब यह हमें invoice price निकालेगे लिए mark price से minus करना है तो invoice price निकालेंगे क्योंकि invoice price पे cash discount calculate किया जाता है तो invoice price is equals to यहाँ पर यह जो इसका marked price है marked price minus trade discount it will be equals to 1,600 minus 400 तो आजाएगा रुपीज त्वेल हंड़ेंड invoice price हो गया invoice price पे पे cash discount calculate कर लो तो cash discount cash discount at 5% on IP IP means invoice price is equals to 1200 multiply by 5% that will be 1200 multiply by 5 upon 100 यहाँ से जिरो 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 कैंसर 12 फाइज रुपीज शिक्स्टी 60 रुपे का cash discount अब क्या करना है net price निकालने के लिए net price यहाँ पे net price पूछा है न is equals to total कितना है यह जो marked price मार्ग्ड प्राइज माइनस क्या माइनस करेंगे तो TD प्लस CD माइनस करना है हमको तो मार्ग्ड प्राइज है यहाँ पर 1600 माइनस ब्राकेट में लिख लेंगे 400 प्लस 60 आगया 1600 माइनस 460 यहाँ तो रुपीज 1140 तो यह आपका net price पूछा तो लास्ट लाइन आभी उम्मीद करते हूँ आप लोग लिख लोगे थैंक्यू वेरी मच फॉर वाचिंग वीडियो और प्राक्टिस करते रहो